बाथरूम से जुड़े कुछ खास नियम। नंबर एक, बाथरूम में पानी की बाल्टी या टब को हमेशा भर कर रखना चाहिए। यदि बाल्टी खाली है तो उसे पलट कर रखें, इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। नंबर दो, बाथरूम के vastu में नीले रंग का बहुत महत्व है। नीला रंग खुशहाली का प्रतीक माना जाता है, इसलिए बाथरूम में नीले रंग की बाल्टी एवं मग रखना चाहिए। नंबर तीन, घर में बाथरूम के दरवाजे के सामने कभी भी आईना नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होने लगता है। नंबर चार, बाथरूम में उत्तर या पूर्वी दीवार पर मिरर लगाएँ और उसका आकार चौकोर या आयताकार हो। गोलाकार या अंडाकार मिरर vastu के हिसाब से अच्छा नहीं माना जाता है। नंबर पाँच, बाथरूम के दरवाजे को हमेशा बंद करके रखना चाहिए। बाथरूम का दरवाज़ा यदि खुला रहता है तो इससे नकारात्मक ऊर्जा फैलती है, जिससे आपके करियर में अवरोध पैदा होता है। नंबर छः, बाथरूम का नल टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। यदि नल से पानी टपकता रहता है तो इससे घर में धन की हानि होती है। बाथरूम को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। नंबर सात, बाथरूम में हमेशा हल्के रंग के टाइल्स लगाना चाहिए या हल्के रंग का ही पेंट करवाएं। नंबर आठ, बाथरूम में खिड़की का होना जरूरी है, जिससे नकारात्मक ऊर्जा बाहर निकल जाए। खिड़की पूर्व, उत्तर या पश्चिम की ओर खुलनी चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखें। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल स्टोरी टेलर हिंदी को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।